हेलो स्टूडेंट्स, आज हम साइंस का थर्ड चैप्टर करेंगे, जिसका नाम थर्ड चैप्टर उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे, जिसका नाम है properties of natural resources. Make sure आप चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको हमारे नए वीडियोस मिले। एंड इससे पहले मैंने बाकी चैप्टर्स के आंसर्स दे दिए हैं, अगर आप वो नहीं देखो तो वो भी देख लो, और मैं आगे के भी चैप्टर के आंसर्स दूँगा अगले वीडियोस में। ओके, तो अभी स्टार्ट करते हैं अभी। तो देखो यहाँ पे क्या है, फर्स्ट क्या है, fill in the blanks with appropriate terms. आपको यहाँ से चूज करके ये फिल करना है। तो पहला क्या है, A, the capacity of air to hold moisture depends upon the humidity of the air. आपको आंसर, आंसर में क्या, आंसर में क्या लिखना है, ह्यूमिडिटी। यहाँ पे आपको ह्यूमिडिटी लिखना है। सेकंड क्या है, B, water does not have a have a shape but has a definite definite density and mass. तो आपका आंसर क्या रहेगा, शेप, डेंसिटी, मास। ओके, अभी सी क्या है, while freezing the dash of water is lowered. तो आपका आंसर रहेगा density. Okay, last D, neutral soil has a pH seven. तो आपको यहाँ पे लिखना है न्यूट्रल, आंसर आपका रहेगा न्यूट्रल। ओके, तो आगे देखते क्या है, why is it said that. First का A, air is a homogeneous mixture of various gases. तो इसका आंसर देखो स्क्रीन पे है, ये इसका आंसर है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो। सेकेंड क्या है, water is a universal solvent. इसका आंसर भी देखो मैंने स्क्रीन पर डाल दिया, जो ये दिख रहा है आपको, ये इसका आंसर है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, लिख लो जैसा आपको सही लगे। अभी सी क्या है, सी देखते हैं, there is no alternative to water for cleaning purpose. Okay, इसका आंसर भी देखो स्क्रीन पे जो आपको दिख रहा है इसका आंसर है। एंड मैं सर सब आंसर आपको इसी तरीके से दूँगा स्क्रीन पे, तो आप उसको लिख लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना जो आपको सही लगेगा। ओके, अभी आगे देखते हैं, व्हाट विल हैपन इफ. इसमें क्या है, फर्स्ट क्या है, the amount of water vapour in the air increase. Second है, only one crop is grown repeatedly in the soil. तो दोनों का आंसर देखो मैंने एक साथ स्क्रीन पे डाल दिया, इसका आंसर है। अभी आगे देखते हैं, आगे क्या है, आगे है with whom should I pair up. Okay, इसमें आपका फर्स्ट क्या है, दो आपको ग्रुप दिया हुआ है ए बी, इसमें एयर, एयर का क्या रहेगा, B, scattering of light, water, water के क्या रहेगा, एक्सक्रीशन, ए रहेगा, सॉइल, सॉइल का क्या रहेगा, प्लास्टिसिटी। ओके, ये आंसर रहेगा। तो अभी आगे देखते हैं आगे क्या है, state whether the following statements are true और फॉल्स। इसमें फर्स्ट क्या है, sandy soil has low capacity for holding water, ये आपका ट्रू है। ओके, सेकंड क्या है, the substance in which a solute dissolve is called a solvent, ये भी आपका ट्रू है। सी क्या है, the pressure exerted by air is called atmospheric pressure, ये क्या है, ये भी आपका ट्रू है। ओके, ये आपका तीनों ट्रू है, इसमें फॉल्स एक भी नहीं है। आगे देखते हैं, क्या है six explain the picture in in your own words तो आपको देखो ये पिक्चर दिया हुआ है ए ए बी ये आपको अपने ओन वर्ड्स में एक्सप्लेन करना है। तो देखो, जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, आपको इस तरीके से एक्सप्लेन करना है ओके तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, लिख लो जैसे आपको सही लगे। आगे देखते हैं, आगे क्या है? आगे है write the answers to the following questions in your own words इसमें फ़र्स्ट क्या how is light scattered by the air इसका आंसर देखो स्क्रीन पे मैंने डाल दिया है, ये इसका आंसर है। आगे देखते क्या है B explain the various properties of the water तो इसका आंसर भी देखो जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, ये इसका आंसर है ओके आगे देखते हैं सी क्या है why is the density of sea water more than that of rain water okay तो इसका आंसर भी देखो जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, इसका आंसर है। आगे देखते हैं D what is the importance of good soil structure इसका आंसर भी देखो आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है, इसका आंसर है। ई क्या है? ई है what are the various uses of soil इसका आंसर भी देखो स्क्रीन पे है, ये इसका आंसर है। एफ़ क्या है देखो what is the need and importance of soil testing from the point of view of farmers तो इसका आंसर भी देखो स्क्रीन पे है, ये इसका आंसर है। जी क्या है? What is the importance of air in transmission of sound इसका आंसर भी देखो स्क्रीन पे है, इसका आंसर है। आप इसे लिख लो या स्क्रीनशॉट ले लो। ओके अभी लास्ट देखते हैं, लास्ट क्या है? H why should a glass bottle completely filled with water never be kept in a freezer इसका आंसर भी देखो स्क्रीन पे है, ये आपको जो दिख रहा है इसका आंसर है, आप इसे लिख लो। ओके तो यहाँ पे हमारा आज थर्ड चैप्टर कंप्लीट हो गया। अभी अगले वीडियो में मैं आपको फोर्थ चैप्टर कराऊँगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.